किसान भाई, तांडव पैदावार वाली लौकी की यह चार हाइब्रिड किस्में जो देती हैं बेस्ट क्वालिटी के साथ लंबे समय तक लगातार उत्पादन। किसान भाई, लौकी एक ऐसी फसल है जिसकी खेती आप वर्ष के बारहों महीना कभी भी कर सकते हैं। यदि इसकी खेती करने से पहले लौकी की उन्नत किस्मों का चुनाव सही तरीके से कर बुआई करें तो लौकी की फसल में बहुत ही कम लागत लगाकर अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। किसान भाई, लौकी की खेती करने से पहले उन्नत किस्मों का चुनाव करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि लौकी की मार्केट में तरह-तरह की बहुत सी वैरायटियां हैं, खासकर साइज में। कोई गोल है तो कोई ज़्यादा लंबी है तो कोई भारी है, जिन्हें मार्केट में सब्जी के तौर पर बेचने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। इसी परेशानी को ध्यान में रखते हुए किसान भाई, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को लौकी की ऐसी चार हाइब्रिड किस्मों के बारे में जानकारी देने वाले हैं जिसके फल मीडियम साइज के और उत्पादन जो है लंबे समय तक लगातार यानी तांडव उत्पादन होता है, जिससे आप लोगों को फिक्स मुनाफा कमाने का भरोसा मिल जाता है। नमस्कार, मैं हूं विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल No1kheti Baadi। जो भी किसान भाई इस चैनल पे नए हैं या अभी तक जिन किसान भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि आप लोगों को खेती बाड़ी से संबंधित सही, सटीक और व्यवहारिक जानकारियां समय-समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट। अब बात करते हैं लौकी की top 4 variety के बारे में। पहले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वह है VNR कंपनी का सरिता सीड्स। किसान भाई, यह वैरायटी बेस्ट क्वालिटी के साथ अधिक उत्पादन देने के मामले में बहुत ही अच्छी वैरायटी है और इस वैरायटी की बुआई आप जो है जून महीने से लेकर फरवरी महीने तक यानी लगभग लगभग इस वैरायटी की बुआई आप पूरे वर्ष भर कभी भी कर सकते हैं। इस वैरायटी के फसल से पहली हार्वेस्टिंग 60 से 65 दिन में शुरू हो जाती है। इसके फल का रंग गहरा हरा, लंबाई 35 से 40 सेंटीमीटर व गोलाई जो है 8 से 9 सेंटीमीटर व वजन की बात करें किसान भाई तो 1 किलोग्राम से लेकर 1 किलो 300 ग्राम तक होता है, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा आकर्षित लगता है। और यही कारण है कि यह वैरायटी अन्य वैरायटियों की अपेक्षा मार्केट में जल्दी बिक जाता है। अगर हम प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाई तो 600 ग्राम से लेकर 800 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है। अगर हम बुआई की बात करें किसान भाई तो पौधे से पौधे की दूरी जो 2 से 2.5 फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह 7 से 8 फीट पर करें तो बहुत ही अच्छी तरीके से पौधे का ग्रोथ होता है। अगले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वो है VNR कंपनी का हरुणा सीड्स। किसान भाई, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी को भी आप सर्दी, गर्मी, बरसात कभी भी बुआई कर सकते हैं। इस वैरायटी के पौधे से पहली हार्वेस्टिंग मात्र जो है 45 से 50 दिन में शुरू हो जाती है। इसके फल का रंग तोता हरा, एक समान बेलनाकार, फल की लंबाई 25 से 30 सेंटीमीटर व वजन की बात करें किसान भाई तो इसके फल का वजन मात्र जो है 700 ग्राम से लेकर 900 ग्राम तक होता है। यह बहुत ही मीडियम साइज का फल देता है, जिसे मार्केट में बेचने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है।
प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाई तो 600 ग्राम से लेकर 800 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है और पौधे से पौधे की दूरी जो आप दो से ढाई फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है सात से आठ फीट पर करें तो पौधे का बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है। अगले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वो है सिजेंटा कंपनी का विनायक सीड्स। किसान भाई यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी को भी आप सर्दी, गर्मी, बरसात कभी भी बुआई कर सकते हैं। इस वैरायटी के प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाइयों तो मात्र 500 ग्राम से लेकर 600 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है, क्योंकि इस वैरायटी के पौधे की अन्य वैरायटियों की पौधे की अपेक्षा बढ़वार काफ़ी ज़्यादा अधिक होती है। इस वैरायटी के पौधे से पहली हार्वेस्टिंग जो है वह 60 से पैंसठ दिन में शुरू हो जाती है। फल का रंग गहरा हरा चमकदार, एक समान बेलनाकार, फल की लंबाई 40 से 42 सेंटीमीटर व वज़न की बात करें किसान भाई तो एक किलोग्राम से लेकर एक किलो 600 ग्राम तक होता है। इस वैरायटी के पौधे की बुआई की बात करें किसान भाइयों तो पौधे से पौधे की दूरी तीन से साढ़े तीन फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है आठ से दस फीट पर करें तो पौधे को बहुत ही अच्छा जगह मिल जाता है, जिससे पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है। किसान भाई यदि आप लोग इसके अलावा भी कद्दू, करेला, नेनुआ, खीरा आदि बीज के वैरायटियों के बारे में और भी अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो उसका ऑलरेडी पहले ही हमने वीडियो बना दिया है। उन सभी वीडियो का हमने एक प्लेलिस्ट बना दिया है और उस प्लेलिस्ट का लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग अधिक जानकारी ले सकते हैं और सर्दियों के मौसम में उसकी अगेती खेती करके काफ़ी अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। अगले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वो है महिको कंपनी का माही एट। किसान भाई यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी को भी आप सर्दी, गर्मी, बरसात कभी भी बुआई कर सकते हैं। इस वैरायटी के पौधे से पहली हार्वेस्टिंग जो है वह 55 से 60 दिन में शुरू हो जाती है। इस वैरायटी के प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाइयों तो 700 ग्राम से लेकर 900 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है। बीज बुआई की बात करें तो पौधे से पौधे की दूरी जो है दो से ढाई फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह छः से आठ फीट पर करें तो पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है। इस वैरायटी से पहली हार्वेस्टिंग जो है वह 55 से 60 दिन में शुरू हो जाती है। इसके फल का रंग गहरा हरा चमकदार एक समान बेलनाकार, फल की लंबाई 40 से 45 सेंटीमीटर व वजन की बात करें तो 600 ग्राम से लेकर 900 ग्राम तक होता है, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा आकर्षित लगता है और यह वैरायटी अन्य वैरायटियों की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा उत्पादनशील होती है और इस वैरायटी में अन्य वैरायटियों की अपेक्षा रोग बीमारी लगने का खतरा बहुत ही कम होता है। किसान भाई आज की वीडियो में बस यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।